छठा अध्याय परमेश्वर का ब्रह्मादिक देवताओं को दर्शन देना एवं समुद्र मंथन। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, जब ब्रह्मा जी ने अपनी देवमयी वाणी से भगवान की इस प्रकार प्रार्थना की, तब भगवान देवताओं के बीच में प्रकट हो गए। उनके सर्वांग सौंदर्य से अपूर्व थे। चतुर्भुज स्वरूप पीताम्बर पहन, किरीट कुंडल धारण किए हुए, कंठ में वनमाला तथा कौस्तुभ मणि धारण किए हुए मंद मंद मुस्कुराहट के साथ सबको आनंदित करते हुए प्रकट हुए। सब देवताओं के साथ ब्रह्मा जी ने स्तुति की। तब भगवान मधुर वाणी में बोले, हे ब्रह्मा, शंकर तथा देवताओं, तुम सावधानी से मेरी आज्ञा सुनो। तुम्हारे लिए वही उत्तम मार्ग है। इस समय दैत्यों की दशा बली है। दुर्वासा के शाप से देवताओं के दिन निर्बल हैं, अतः संकट काल को मैत्रीपूर्ण भाव से व्यतीत कर देना चाहिए। तुम दैत्यों से मित्रता कर लो और क्षीर सागर को मत कर उसमें से अमृत निकाल कर पान कर लो। दैत्यों की सहायता से यह कार्य बड़ी सुगमता से होगा। उनके हाथ केवल श्रम ही लगेगा। उत्तम फल तुम्ही लोगों को प्राप्त होगा। इस कार्य की सिद्धि के लिए असुर तुमसे जो शर्त स्वीकार कराएं वह सब स्वीकार कर लो। शांतिपूर्वक अपना काम बना लो। क्रोध मत करना। क्रोध से काम बिगड़ जाते हैं। जब काम बन जाए तब सांप की भांति अपना स्वार्थ बनाकर चूहे को निगल जाना। अमृत पीकर तुम अमर हो जाओगे, तब दैत्यों को मारने में समर्थ होगे। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, देवताओं को यह आज्ञा देकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। तब देवराज इंद्र देवताओं के साथ राजा बलि के निकट गए और भगवान के आदेश अनुसार अमृत निकालने की बात दैत्यराज बलि को सुनाई। बलि ने उसे स्वीकार कर लिया और दोनों दैत्य तथा देवता मिलकर अमृत मंथन के लिए तैयार हो गए। दोनों दलों ने मिलकर मंदराचल पर्वत को उखाड़ लिया, किंतु उसे समुद्र तक लाना अति कठिन था। बहुत से देवता तथा दानव कुचल कर मर गए। तब भगवान अजित दैत्य तथा दानवों का उत्साह भंग देखकर गरुड़ की पीठ पर सवार होकर वहां प्रकट हुए और मंदराचल पर्वत को खेल ही खेल में उठाकर गरुड़ की पीठ पर रखकर दैत्य तथा देवताओं के साथ समुद्र पर ले आए। मंदराचल पर्वत की रई तथा वासुकी नाग की नेति बनाकर समुद्र मंथन करने को उद्यत हुए, किंतु मंदराचल बिना किसी आधार के होने से समुद्र के जल में डूबने लगा। तब भगवान ने कच्छप का रूप धारण करके समुद्र में प्रवेश किया और उसे अपनी पीठ पर रख लिया तथा एक लाख योजन चौड़ी पीठ पर मंदराचल घूमने लगा। भगवान ने दानव रूप से दानवों में शक्ति का संचार किया, देवता रूप से देवताओं में शक्ति का संचार किया तथा वासुकी नाग को निंद्रा देकर उसका कष्ट हर लिया। तब मंदराचल पर्वत के ऊपर भार रखकर उसे कच्छप ने नीचे से उठा लिया।
तब समुद्र मंथन आरंभ किया। प्रथम भगवान अजित वासुकी नाग के मुख की ओर लगे, सब देवता भी उधर ही लग गए। जब उल्टी बुद्धि वाले दानव दैत्यों ने देखा कि मुंह की ओर लगने में कोई लाभ अवश्य ही है, तब पूंछ छोड़कर बोले कि हम पूंछ नहीं पकड़ेंगे, यह शरीर का अशुभ अंग है, हम किसी से शक्ति में कम नहीं हैं, अतः हम मुंह की ओर का स्थान लेंगे। तब देवताओं ने मुंह छोड़कर पूंछ पकड़ ली और दैत्यों ने मुंह पकड़ लिया। इस प्रकार दोनों दल समुद्र मंथन करने लगे। सातवां अध्याय क्षीर समुद्र का मंथन। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, समुद्र मंथन पहले पहल जल का पाप रूप उग्र विष उत्पन्न हुआ। उस विष की ज्वाला से सभी देवता तथा दैत्य जलने लगे और उनके शरीर की कांति फीकी पड़ गई। वह उग्र विष चारों ओर फैलने लगा। जब इस विष से बचने का कोई उपाय नहीं देखा, तब सब देवता तथा दानव भगवान शंकर की शरण में गए और भगवान शंकर की इस प्रकार प्रार्थना करने लगे। देवता लोग स्तुति करने लगे, हे भूतनाथ सदाशिव, इस उग्र विष से हमारी रक्षा कीजिए। आप ही तमोगुण रूप भगवान नारायण की तीसरी शक्ति हैं। आप ही प्रलय करते हैं। आप जगत की स्थिति, उत्पत्ति तथा लय करते हैं। आप स्वयं प्रकाश हैं। आप आत्मा राम होकर अपने में ही रमण करते रहते हैं। आपकी मंगलमयी मूर्ति सबका मंगल करती है, तभी आपका नाम शिव है। आप सबका कल्याण करते हैं। हे प्रभु, हमारा भी कल्याण कीजिए। आप अ, उ, म तीन अक्षरों से युक्त ओमकार स्वरूप हैं। हे परमात्मन, आपके विराट स्वरूप का यह चंद्रमा पवित्र मन है। स्वर्ग लोक सिर है, समुद्र कोख है, वृक्ष रोम है, पर्वत हड्डियां हैं, गायत्री छंद आदि सात धातु हैं, जिनको अड़तीस यंत्र उत्पन्न हुए हैं। आप स्वयं प्रकाश हैं, अधर्म आपकी छाया, सत्व रज तम आपके तीन नेत्र हैं। आप स्वयं ब्रह्मा हैं। आपके प्रभाव को इंद्र आदि लोकपाल भी नहीं जानते हैं। यह कालकूट विष आप पान करके हमारे कष्ट को दूर कीजिए। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजा परीक्षित, सब जगत के बंधु तथा सबका कल्याण करने की कामना करने वाले शंकर जी को दया आ गई। वे उनकी व्यथा से व्यथित होने लगे। उन्होंने भवानी जी से यह कहा, हे सुमुखी, हलाहल विष के कारण यह संपूर्ण प्रजा व्याकुल हो रही है। जो सामर्थ्यवान है उन्हें चाहिए कि प्रजा के भय को दूर कर दे, दीन दुखियों की रक्षा करे, इससे भगवान प्रसन्न होते हैं। सती जी भगवान शंकर जी के प्रभाव को भली प्रकार जानती थी। उन्होंने उनका अनुमोदन किया। तब भगवान शंकर उस विष को हथेली पर रखकर पान कर गए। उस विष को शंकर जी ने कंठ से नीचे नहीं उतारा। वह कालकूट होने के कारण उसके प्रभाव से शंकर जी का कंठ नीला पड़ गया, इसीलिए उन्हें नीलकंठ कहते हैं। उस समय शंकर जी के हाथ से थोड़ा सा विष पृथ्वी पर टपक गया था, उसे सांप, बिच्छू आदि विषैल जंतुओं ने ग्रहण कर लिया।
आठवां अध्याय समुद्र मंथन से अन्य रत्नों का निकलना। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, समुद्र मंथन से निकले हुए हलाहल विष को शंकर जी ने ग्रहण कर लिया। तत्पश्चात दूसरा रत्न कामधेनु समुद्र से निकली, वह ब्राह्मण व ऋषियों के यज्ञ आदि के लिए घृत दूध देने के लिए देवलोक को चली गई, उसे ऋषियों ने ग्रहण कर लिया। फिर समुद्र मंथन से उच्चैःश्रवा घोड़ा निकला, उसे दैत्यराज बलि ने लेने की इच्छा की, वह दैत्यों को दे दिया गया। तत्पश्चात ऐरावत हाथी समुद्र से निकला, वह इंद्र ने ग्रहण किया। तत्पश्चात कौस्तुभ मणि समुद्र से निकली, उसे अजित भगवान ने ग्रहण किया। तत्पश्चात कल्पद्रुम निकला, वह देवताओं ने ले लिया। इसके पीछे रंभा नाम की अप्सरा समुद्र से निकली, वह भी देवलोक को चली गई। तत्पश्चात लक्ष्मी जी प्रकट हुई, उन्हें लेने के लिए दैत्य तथा देवता सभी मन ललचाने लगे, किंतु लक्ष्मी जी ने अजीत भगवान ही को अपना आश्रय बनाया तथा उनको वर्ण किया। तत्पश्चात समुद्र से कन्या के रूप में वरुणी प्रकट हुई, उसे दैत्यों ने ग्रहण किया। तत्पश्चात चंद्रमा, पारिजात वृक्ष तथा शंख उत्पन्न हुआ। सबसे पीछे धन्वंतरी वैद्य अमृत का घट लिए हुए प्रकट हुए। जब दैत्यों ने उस अमृत के घट को देखा तो वे शीघ्र ही झपट कर उस घट को धन्वंतरी के हाथों में से छीन कर ले गए। जब देवताओं ने यह देखा कि जिस अमृत के लिए इतने असह्य कष्ट सहे थे उसे दैत्य छीन कर ले गए, तब उन्हें बड़ा दुख हुआ। अंतर्यामी भगवान ने देवताओं के मन की भावना ताड़कर तत्काल अपना मोहिनी रूप धारण किया। दैत्य लोग उस अमृत के पीने के लिए परस्पर लड़ने झगड़ने लगे। उनके झगड़े को देखकर मोहिनी रूपधारी भगवान अति सुंदरी स्त्री का रूप धारण करके बड़े भाव भाव से उनकी ओर मधुर मुस्कान तथा कटाक्ष से देखते हुए धीरे धीरे चले। उनके उस विश्व मोहिनी स्वरूप को देखकर दैत्य तथा देवताओं की बात ही क्या, स्वयं ब्रह्म ज्ञानी कामदेव को जलाने वाले आत्माराम शंकर जी भी मोहित होकर बार बार उनकी ओर देखने लगे। जब दैत्यों ने उस नव योजना सुंदरी को अपनी ओर आते हुए देखा, तब वे अपना झगड़ा भूलकर उसी सुंदरी की ओर एकटक देखने लगे तथा कामांध हो गए। नवा अध्याय मोहिनी रूप भगवान का दैत्यों से अमृत कलश लेना। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, वे सभी दैत्य दानव परस्पर के झगड़े को त्याग कर उस सुंदरी की ओर कामासक्त होकर देखने लगे। वह सुंदरी अपनी मधुर नुपुरों से तीनों लोगों को मोहित करते हुए उन दैत्यों के निकट गई। वे दैत्य बोले, हे सुंदरी, तुम कहाँ रहती हो, किस प्रयोजन से यहाँ आई हो? मालूम होता है तुम हमारे झगड़े का निपटारा करने के लिए ही हम पर कृपा कटाक्ष कर रही हो। तुम्हारा स्पर्श अभी तक देवता, गंधर्व, नाग, किन्नर आदि किसी ने भी नहीं किया प्रतीत होता है। आओ शुभगे, तुम्हारा स्वागत है। हमें अपने सुंदर कर कमलों से यह अमृत पान कराओ। स्त्री रूपी भगवान बोले, हे देवताओं तथा दानवों, आप महर्षि कश्यप जी के पुत्र होने के कारण भाई भाई हो, फिर भी परस्पर लड़ते हो। मैं तो स्वेच्छाचारिणी स्त्री हूँ, बुद्धिमान ऐसी स्त्री पर कभी विश्वास नहीं करते, फिर तुम लोग ऐसा क्यों करते हो? स्वयं सब मिलकर अमृत पान कर लो। श्री शुकदेव जी बोले, हे परीक्षित, जब मोहिनी रूपधारी भगवान से दैत्यों ने ऐसी नीति के वचन सुने, तब उन कामांध दैत्यों को और भी विश्वास हो गया। वे बोले, नहीं, हमें तुम्हारा विश्वास है, तुम जिस प्रकार बांटोगी उसी प्रकार हम अमृत पान कर लेंगे। तब मोहिनी रूपधारी भगवान बोले, हे दानवों, मैं जो कुछ भी उचित अनुचित करूं, आप लोगों को सब स्वीकार हो तो तुम्हें अमृत पिला सकती हूँ। दैत्यों ने स्वीकार कर लिया, क्योंकि वे तो काम के वशीभूत हो रहे थे। वे तो उस सुंदरी के सुंदर हाथों से ही अमृत पान करना चाहते थे। तत्पश्चात एक दिन व्रत उपवास करने के पश्चात देवता तथा दैत्य अलग अलग पंक्ति बनाकर अमृत पान करने के लिए बैठ गए। भगवान मोहिनी रूपधारी ने स्वयं अमृत का घट अपने हाथ में ले लिया। दैत्यों की ओर मधुर मुस्कान तथा कटाक्ष से देखने लगे। दैत्य उनके विश्व मोहिनी मुस्कान तथा कटाक्ष में ऐसे मदहोश तथा उन्मत्त हो गए कि वे अमृत का पीना भूलकर उनकी दृष्टि एकटक उन्हीं की विश्व विमोहक छवि पर लग गई। वे उधर दैत्य की ओर देखते हुए देवताओं को अमृत बांटने लगे। दैत्यों ने कुछ भी चू न किया। एक तो वे वचनबद्ध थे, दूसरे वे सुंदरी को रुष्ट करना नहीं चाहते थे। उन्हें विश्वास था कि सुंदरी हमें अमृत अवश्य पिलाएगी, इसलिए वे चुपचाप उन्हीं की छवि को तथा मधुर नुपुरों युक्त चाल को देखते रहे। भगवान की इस चाल को राहु नाम का दैत्य समझ गया। वह देवता का रूप बनाकर देवताओं में जाकर बैठ गया और अमृत पीने को उद्यत हो गया। जब अमृत उसके कंठ में पहुंच गया, तब चंद्रमा तथा सूर्य ने पुकार कर कहा कि यह राहु दैत्य है। झट भगवान ने अपने सुदर्शन चक्र से उसका सिर काट दिया। राहु का सिर व धड़ अमृत के प्रभाव से अच्छे हो गए। उसका सिर व धड़ अलग अलग दो स्वरूप होकर उठ खड़े हुए। सूर्य व चंद्रमा ने मोहिनी रूप से कहा, हे प्रभु, अब तो इसे मत मारो। जितने टुकड़े इसके शरीर के होंगे, अमृत पीने के प्रताप से उतने स्वरूप होकर यह जीता रहेगा। यह सुनकर मोहिनी रूप भगवान ने राहु से कहा कि तूने देवताओं में बैठकर अमृत पिया, इसलिए अब तू दैत्यों का लक्षण व स्वभाव छोड़ दे। सूर्य आदि सात ग्रहों के साथ रहकर अपनी पूजा लिया कर। उसी दिन से नवग्रह हुए। उसके मस्तक को राहु और धड़ को केतु कहते हैं। सूर्य व चंद्रमा के बतलाने से मोहिनी रूप भगवान ने राहु दैत्य का सिर काट लिया। इसी कारण वह शत्रुता रखकर अमावस्या के दिन सूर्य को और पूर्णिमा की रात में चंद्रमा को निगलना चाहता है, जिसको चंद्र ग्रहण व सूर्य ग्रहण कहते हैं। उस समय भगवान की आज्ञा अनुसार सुदर्शन उनकी रक्षा करते हैं। इतनी कथा सुनाकर शुकदेव जी बोले, हे राजन, मोहिनी रूप भगवान ने देवताओं को अमृत पिलाकर सुदर्शन चक्र को सूर्य व चंद्रमा की रक्षा करने के लिए छोड़ दिया।
और आप अंतर्ध्यान होकर वैकुंठ को पधारे। त्रिलोकीनाथ ने यह विचार कर दैत्यों को अमृत नहीं पिलाया कि वह लोग अमृत पीने से अमर होकर संसारी जीवों को दुख देंगे। इनको अमृत पिलाना ऐसा है जैसे कोई सर्प को दूध पिलाए। दसवां अध्याय देवताओं व दैत्यों का युद्ध। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, जब दैत्य तथा दानवों को अमृत की प्राप्ति नहीं हुई और देवता लोग अमृत को पी गए, तब दैत्यों को बड़ा क्रोध आया। उन्होंने तुरंत अपने अपने हथियार उठा लिए और देवताओं पर आक्रमण कर दिया। देवता लोग अमृत पीकर शक्तिशाली हो गए थे। दूसरे उन्हें भगवान के चरणों का आश्रय था। वे भी दैत्यों से अस्त्र शस्त्र लेकर भिड़ गए। हे राजन, क्षीर सागर के तट पर बड़ा भयंकर संग्राम देवता तथा असुरों में हुआ। उसे देवासुर संग्राम कहते हैं। अनेक प्रकार के अस्त्र शस्त्र दोनों ओर से चलने लगे। हाथियों की चिंगार, रथों की गड़गड़ाहट, घोड़ों की हिनहिनाहट तथा पैदलों की मारो मारो काटो काटो के चित्कार से आकाश भर गया। किन्हीं की सवारी ऊँट की थी तो किसी की गिद्ध की, किसी की भालू की तो किसी की सिंह और किसी की बकरा और सुअर की सवारियां थीं। हे राजन, विरोचन पुत्र बलि मय दानव के निर्मित प्रभास नामक विमान पर सवार होकर युद्ध कर रहे थे। वह विमान कभी दृश्य और कभी अदृश्य हो जाता था। बलि की शोभा उदयाचल पर उदित चंद्रमा के समान हो रही थी। द्विमूर्धा, नमुची, शंबर, बाणासुर, विप्रचिति, अयोमुख, कालनाभि, हयग्रीव आदि दैत्य जो समुद्र मंथन के समय उपस्थित थे, बड़ा भयंकर युद्ध करने लगे। जब इंद्र ने दैत्यों के बल को बढ़ता देखा तो वे अपने ऐरावत हाथी पर चढ़कर लोकपालों तथा अनेक वीर देवताओं के साथ युद्ध को चले। बलि इंद्र से भिड़ा, तारकासुर स्वामी कार्तिक से, हेती वरुण से तथा प्रहेती मित्र से भिड़ गया। यमराज मय दानव से, विश्वकर्मा शंबर से, त्वष्टा विरोचन से, सविता अश्विनी कुमार वृषपर्वा से भिड़ गए। बलि के सौ पुत्र सूर्यदेव से भिड़ गए। शुंभ निशुंभ से भद्रकाली, भस्मासुर से महादेव जी, महिषासुर से अग्निदेव, राहु से चंद्रमा, शुक्राचार्य से बृहस्पति और नरकासुर से शनिश्चर देव भिड़ गए। इस प्रकार देवासुर संग्राम होने लगा। राजा बलि ने दस बाण इंद्र पर, तीन बाण ऐरावत पर तथा चार बाण उसके रक्षकों पर व एक बाण महावत पर मारा। जब इंद्र ने यह देखा तब उन्होंने बड़ी फुर्ती से दस बिल बाण बलि पर मारे। उनसे बलि के बाण कट कर गिर गए। तब बलि ने एक शक्ति इंद्र पर छोड़ी, किंतु इंद्र ने उस शक्ति को भी मार्ग में काट डाला। बलि जो जो अस्त्र मारते थे इंद्र उन्हें तत्काल काट देते थे। हे राजन, इंद्र की वीरता से घबराकर राजा बलि अंतर्ध्यान हो गए तथा अपनी आसुरी माया प्रकट की। कभी देवताओं पर पर्वत, वृक्ष और मूसलाधार जल वृष्टि करने लगे तो कभी सर्प, बिच्छू, अन्य विषैली जंतु डंक मारने लगे। मारो मारो काटो काटो चिल्लाती हुई सैकड़ों राक्षसियां तथा राक्षस प्रकट हो गई। राजा बलि ने प्रलयकालीन अग्नि उत्पन्न कर दी। जब देवता तथा इंद्र दैत्यराज बलि की इस माया से घबरा उठे तब उन्होंने भगवान का ध्यान किया। वे अंतर्यामी प्रभु वहां पर प्रकट हुए। उनके प्रभाव से असुरों की वह कपट माया तुरंत विलीन हो गई।
जब कालनेमी दैत्य ने भगवान को गरुड़ पर देखा तब उसने उन पर त्रिशूल से आक्रमण किया। तब भगवान ने उस कालनेमी को पकड़कर उसके वाहनों सहित मार डाला। माली, सुमाली और माल्यवान को भी भगवान ने चक्र से मार डाला।